जय हिंद एंड हेलो गाइज, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel gyandev host में। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं MPESB ITI training officer online form 2024 के बारे में कि कैसे आपको ये फॉर्म फिलअप करना है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, यहां पर आपको रजिस्ट्रेशन से लेकर प्रिंट तक स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी दी जाएगी। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि केवल मध्य प्रदेश के मूल निवासी के लिए, यानी कि जो MP के कैंडिडेट है और वहाँ के निवासी है वही कैंडिडेट इस फॉर्म को भर सकते हैं, अन्य स्टेट के नहीं भर सकते। अब बात करते हैं कि कैसे आपको अप्लाई करना होगा। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट jobsgyan.in का लिंक दिया है। ये लिंक आप जैसे ही ओपन करेंगे तो आपको जानने को मिलेगा कि 450 वैकेंसी है, एज लिमिट 18 से 40 साल रखी गई है एंड फीस यहाँ पर जनरल को 560 रुपये फीस और SC ST OBC को 310 रुपये फीस पे करनी होगी। फॉर्म आप लोग 9 अगस्त 2024 से लेकर के 23 अगस्त 2024 तक भर पाएंगे। एंड कौन सी कैटेगरी के लिए कितनी वैकेंसी है और अप्लाई करने के लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए वो भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। फिर आपको ट्रेड वाइज वैकेंसी यहाँ पर जानने को मिल जाएगी। उसके बाद गाइज आप इंपॉर्टेंट लिंक के सेक्शन में आएंगे और मैं आपको बता दूं कि अगर आपने ये जो वेबसाइट है जो अभी आप वीडियो में देख सकते हैं, इस वेबसाइट का इस्तेमाल करके पिछले 2-3 साल के अंदर कोई भी फॉर्म भरा है तो आपका अकाउंट बना हुआ होगा, आपका रजिस्ट्रेशन हो रखा है। आप सिंपली यहाँ पर apply online login link open करेंगे और फिर आपको यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट पर जो आपकी वैकेंसी देखने को मिल रही है इस ग्रीन आइकन के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर टिक करेंगे और उसके बाद में आगे बढ़ाए इसके ऊपर क्लिक करेंगे। फिर जो गाइज आपका सामान्य पंजीकरण क्रमांक है वो डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ आपने रजिस्ट्रेशन करते समय क्या भरी थी वो सेलेक्ट कर लेंगे, ये कैप्चा कोड डालेंगे और उसके बाद फिर आप सत्यापित कर आगे बढ़ाए इसके ऊपर क्लिक करेंगे। पर गाइज अगर आप पहली बार इस वेबसाइट का इस्तेमाल करके कोई फॉर्म भर रहे हैं तो फिर आपको apply online registration link open करना है। ये ओपन करने के बाद आपके सामने ये वाला इंटरफेस आ जाएगा कि क्या आपके पास पूर्व में पंजीकृत प्रोफाइल आईडी है, अगर है तो हाँ कर दीजिए, और जैसे कि आप फ्रेशर है तो आपके पास नहीं है इसलिए आप नहीं करेंगे। और नहीं करने पर फिर आपको यहाँ पर जो मोबाइल नंबर अपना रजिस्टर करना है वो डालना है, आपकी ईमेल आईडी डालनी है, ये कैप्चा कोड डालना है और उसके बाद OTP प्राप्त करें इसके ऊपर क्लिक करना है। अब इससे आगे की जानकारी मैं आपको अपनी ही एक वीडियो से बताने वाला हूं, क्योंकि इस वेबसाइट के ऊपर एक ही बार रजिस्ट्रेशन होता है और जो कि मैंने कर रखा है, तो उस वीडियो का जो पार्ट है वो इस वीडियो में ऐड कर रहा हूँ और रजिस्ट्रेशन के बाद में जो फॉर्म को अप्लाई करना है वो मैं आपको नए सिरे से बताऊंगा। तो आप आगे वीडियो को देख करके आपका रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। अब गाइज आपके नंबर पर OTP गया होगा, वो OTP यहाँ पर आपको डालना है और OTP सत्यापन करें इसके ऊपर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसी जानकारी आएगी, आप यहाँ पर नीचे आएंगे और आप पंजीयन करें इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब आपको यहाँ पर जो सामान्य पंजीकरण क्रमांक मिला है मैसेज के माध्यम से और जो पासवर्ड मिला है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। ऊपर आपको सामान्य पंजीकरण यानी कि रजिस्टर नंबर देना है और नीचे आपको जो प्रोफाइल पासवर्ड मिला है वो यहाँ पर डालना है।
ये कैप्चा कोड फिल करना है एंड then आप यहाँ पर फिर से लॉगिन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद में गाइज आपके सामने यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। मेरा पहले से यहाँ पर रजिस्ट्रेशन है इसलिए मैं यहाँ पर आपको उसी रजिस्ट्रेशन से जानकारी एडिट करके दिखा रहा हूँ, बट आपके सामने जो इंटरफेस आएगा वो कुछ ऐसा आएगा जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, जहां पर आपको बोला है कि आप किस माध्यम से यहाँ पर सत्यापन करना चाहते हैं eKYC के लिए। आप eKYC OTP द्वारा करना चाहते हैं या फिर eKYC आप बायोमेट्रिक द्वारा सत्यापन करना चाहते हैं। बायोमेट्रिक वो होता है जिस पर आप अंगूठा लगाते हैं और OTP वो होता है कि जो नंबर आपका रजिस्टर्ड है उसके ऊपर OTP आएगा। तो कोई भी एक माध्यम आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद आप आगे बढ़ाई के ऊपर क्लिक कीजिए। अब इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आएगा आधार क्रमांक, तो आपको यहाँ पर आपका आधार नंबर एंटर करना है और फिर यहाँ पर आपको इसके ऊपर टिक करना है। टिक करने के बाद ये कैप्चा आप यहाँ पर फिल करेंगे और फिल करने के बाद आप जनरेट eKYC OTP यहाँ पर क्लिक करेंगे।
अब दोस्तों यहाँ पर जो जानकारी मैं आपको बताने वाला हूँ ये सब जानकारी आपको फिलअप करते जाना है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको अपनी व्यक्तिगत जानकारी भरनी है, जैसे कि आपका नाम, तो जो भी आपका नाम 10वीं की मार्कशीट के अनुसार है वो नाम आपको यहाँ पर फर्स्ट नेम एंटर करना है और फिर आपको उपनाम के सामने अपना लास्ट नेम फिलअप कर देना है। अगर आपका लास्ट नेम नहीं है तो आप NA लिख दीजिए। पति या फिर पिता का नाम, तो बेसिकली अगर आपकी शादी हो चुकी है तो आपको अपने पति का नाम देना है और नहीं तो आपको अपने पिताजी का नाम यहाँ पर फुल नेम एंटर करना है। फिर आपको यहाँ पर अपनी माताजी का नाम डालना है और आपको बोला जा रहा है कि श्रीमती न लिखे, यानी कि एग्जैक्ट नेम लिखे जो कि आपका डॉक्यूमेंट के अंदर है। फिर आपको यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है। ये डेट ऑफ बर्थ आपकी 10वीं की मार्कशीट के अनुसार होनी चाहिए। क्या आप मध्य प्रदेश के मूल निवासी है? अगर है तो हाँ कीजिए, नहीं तो आपको ना करना होगा, यानी कि नहीं करना होगा। बट इसमें मध्य प्रदेश के अलावा अन्य स्टेट के कैंडिडेट भी अप्लाई वैसे इसमें कर सकते हैं। फिर यहाँ पर आपको अपना जेंडर चूज कर लेना है। कास्ट कैटेगरी आपकी क्या है वो यहाँ से आपको सिलेक्ट करनी होगी। ये सिलेक्ट करने के बाद आप नीचे देखने को मिलेगा आपको, क्या आप आर्थिक रूप से कमजोर है, यानी कि EWS category से बिलोंग करते हैं। अगर करते हैं तो हाँ कीजिए, नहीं तो आपको नो करना होगा। उच्च शैक्षणिक योग्यता का स्तर, यानी कि आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है वो यहाँ से आपको चूज कर लेनी है। इसको चूज करने के बाद यहाँ पर निवास का क्षेत्र आपका पूछा जा रहा है, ग्रामीण या फिर शहरी, तो जो भी है वो यहाँ से आपको सिलेक्ट करना होगा। विकलांगता विवरण, अगर आप विकलांग है तो यहाँ पर हाँ कीजिए, नहीं तो आपको ना करना होगा। अगर आप हाँ करोगे तो आपको अन्य ऑप्शन भी यहाँ पर चूज करने होंगे। फिर आती है वैवाहिक विवरण, क्या आप वैवाहिक है, यानी कि क्या आप मैरिड है, अगर है तो हाँ कीजिए, नहीं तो आपको नहीं करना होगा। अगर आप हाँ करोगे तो आपको शादी की डेट भी यहाँ पर डालनी होगी। साथ ही जीवित बच्चों की संख्या और अंतिम बच्चे की जन्मतिथि यहाँ पर देनी होगी। क्या अंतिम बच्चे जुड़वा है, इसका आंसर भी आपको हाँ ना में करना होगा। फिर नीचे आता है आपका पत्र व्यवहार के लिए वर्तमान पता, यानी कि आपका प्रेजेंट एड्रेस, तो जो भी आपका प्रेजेंट एड्रेस है वो यहाँ पर आपको डालना है। मकान नंबर आपका जो भी है वो यहाँ पर डाल देना है। आपके गांव का नाम जो भी है वो यहाँ पर आपको फिलअप करना है। फिर यहाँ पर क्षेत्र कॉलोनी आपकी जो भी है वो यहाँ पर एंटर आपको कर देनी है। तो चलिए हम यहाँ पर इसको फिलअप कर देते हैं। और तहसील या फिर शहर का आपके क्या नाम है वो यहाँ पर आपको भरना होगा। मैं एक रैंडम एड्रेस फिलअप कर रहा हूँ क्योंकि ये एग्जैक्ट जानकारी नहीं है। फिर यहाँ पर आपको स्टेट ऑटोमेटिकली दी जा रही है, अपनी डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कर लेनी है। ये सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर नीचे देखोगे पिन कोड, तो आपको अपने जिले या फिर पोस्ट ऑफिस का पिन कोड एंटर कर देना है। करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो पासवर्ड हेतु स्वयं का मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, जो कि आपको यहाँ से कंफर्म कर लेनी है। फिर संलग्न दस्तावेज यहाँ पर दिया जा रहा है कि आवेदक के शरीर का स्थायी पहचान चिन्ह, तो अगर आपकी बॉडी के ऊपर कोई एक ऐसा मार्क है जिससे आपके शरीर की पहचान होती है तो आपको उसके बारे में यहाँ पर जानकारी लिख देनी है। परीक्षा कक्ष में प्रस्तुत किए जाने वाला फोटोयुक्त पहचान पत्र, तो आप इनमें से कौन सी आईडी देना चाहते हो वो आईडी आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेनी है। कोई एक आईडी आपको यहाँ पर देनी ही होगी। फिर आता है आधार कार्ड नंबर, जो कि यहाँ पर ऑटोमेटिकली फिलअप है और वेरीफाई भी हो चुका है। बायोमेट्रिक परीक्षण का विवरण, क्या आपको फिंगर बायोमेट्रिक परीक्षण में कोई समस्या है? अगर है तो हाँ कीजिए, नहीं तो आपको ना करना होगा। अगर आप हाँ करोगे तो आपको यहाँ पर कारण भी चूज करना होगा। क्या आप अपने बैंक खाते का विवरण देना चाहते हैं? अगर देना चाहते हैं तो यस कर दीजिए, नहीं तो आपको नो करना है। अगर आप यस करोगे तो आपको यहाँ पर बैंक सेलेक्ट करना होगा, IFSC code डालना होगा और ये जानकारी भरनी होगी। अगर नहीं भी करते हैं, अभी नहीं देते हैं जानकारी, तो तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर यहाँ पर आपको इसके ऊपर टिक करना है और टिक करने के बाद जितनी भी जानकारी आपने भरी है इन सबको एक बार चेक कर लेना है और चेक करने के बाद नीचे आकर के आपको यहाँ पर पंजीकृत करे के ऊपर क्लिक करना है।
अब गाइज आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा जहां पर आपकी रजिस्ट्रेशन की इन्फॉर्मेशन दी गई है और कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको यहां पर अपलोड करने हैं। पहले तो आप यहां पर ये देख लीजिए कि आपको यहां पर जो फोटो अपलोड करना है वो किस तरह का अपलोड करना है। इसका जो एक टेम्पलेट है वो दिया है आपको। आप यहाँ पर क्लिक है डाउनलोड टेम्पलेट, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ये टेम्पलेट देखने को मिल जाएगी, जिसमें कि आपको यहाँ पर आपका फोटो लगाना है, यहाँ पर आपको आपके सिग्नेचर करने हैं एंड यहाँ पर आपको ये जो हिंदी में लाइन्स दी गई है, जिसको आप चाहे हिंदी में लिखना चाहे वो लिख सकते हैं एंड इंग्लिश में लिखना चाहे तो वो भी लिख सकते हैं। तो यानी कि ये सेल्फ डिक्लेरेशन आपको यहाँ पर हैंड से रिटर्न करना है इस बॉक्स के अंदर, या फिर आप इसको एक अन्य पेज पर रिटर्न कर लें। एंड मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको इस इमेज को बनाना है। मैं आपको यहाँ पर जो सरकारी रिजल्ट वेबसाइट है इनकी टूल का लिंक देने वाला हूँ। तो यहाँ पर आप जैसे इस वेबसाइट को ओपन करेंगे आपके सामने आएगा MPPEB template, तो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अब इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप लिखेंगे नेम ऑफ फोटो, यानी कि आपका जो नाम है वो यहाँ पर आपको लिखना है। जैसे कि मैं यहाँ पर इसको लिख देता हूँ। फिर आता है डेट ऑफ फोटो, यानी कि किस डेट में आपने इस फोटो को लिया है वो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लेंगे। फिर आता है आपका फोटो, यानी कि जो आपका फोटो है वो आपको सिलेक्ट करना है। तो जहां पर भी आपकी फोटो की फाइल है वो आप सिलेक्ट कीजिए। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको सिलेक्ट करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैंने फोटो को सिलेक्ट कर लिया है। इसके बाद में आप यहाँ पर आपका जो सिग्नेचर है उसको सिलेक्ट करेंगे। जहां पर भी आपका सिग्नेचर है, जो इमेज आपने बनाया है उसको यहाँ पर इस तरह से ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आता है डिक्लेरेशन फोटो, यानी कि जो आपका डिक्लेरेशन है, जो कि मैं आपको एक बार फिर से दिखाता हूँ, ये वाला, ये आपने लिख करके किस पेज पर रखा है। आपको एक ब्लैंक पेपर लेना है, उसके ऊपर ये लाइन अपने हैंड से रिटर्न करनी है और उस इमेज को एक फाइल बना लेनी है। अब वो जो आपने फोटो बनाया है डिक्लेरेशन वाला, वो आपको यहाँ पर चूज फाइल के ऊपर क्लिक करके उसको अपलोड करना है। जैसे कि मैं यहाँ पर अभी आपको दिखाता हूं कि कैसे आपको वो फाइल अपलोड करनी होगी। डिक्लेरेशन सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपकी फाइल आ जाएगी। फिर आपको जो कैप्चा कोड यहाँ पर दिया है जो भी आपके सामने आएगा वो आपको फिल करना है एंड आपको जनरेट टेम्पलेट इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपकी जो टेम्पलेट है वो जनरेट हो जाएगी और जनरेट होकर के आपके सामने कुछ इस प्रकार से आ जाएगी। जैसे कि आप देख सकते हैं आपका फोटो दिया गया होगा, आपका नेम दिया गया होगा, जिस डेट में आपने फोटो को लिया वो आप यहाँ पर देखेंगे। आपका जो डिक्लेरेशन आपने लिखा है जो कि जिसकी फाइल आपने अभी अपलोड की है वो यहाँ पर आपको दी गई होगी। तो इस प्रकार से आपकी ये फाइल आ जाएगी। अभी जैसे ही आपकी फाइल तैयार हो जाए तो आपको यहाँ पर इसको अपलोड करना है। आपको चूज फाइल के ऊपर क्लिक करना है और जहाँ पर भी आपकी फाइल मौजूद है वो आपको सिलेक्ट करनी है। तो चलिए हम यहाँ पर इस फाइल को सिलेक्ट करते हैं और सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर हम इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद नीचे यहाँ पर आपको व्यू इमेजेस पर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में जो आपने फाइल यहाँ पर अपलोड किया है वो इस प्रकार से आपके सामने आ जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका फोटो दिया गया है, आपका सिग्नेचर दिया गया है और आपका डिक्लेरेशन दिया गया है। आपको यहाँ पर इसके ऊपर टिक करना है कि मुझे आपका अपना फोटो सही दिख रहा है, मुझे सिग्नेचर सही दिख रहा है और जो मैंने हस्तलिखित यानी कि सेल्फ डिक्लेरेशन लिखा है ये भी सही है। तो आप इसके ऊपर टिक कर देंगे। टिक करने के बाद आप यहाँ पर upload photo signature and hand written declaration इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको दिया है कि आपको जन्मतिथि प्रमाण पत्र हेतु 8वीं, 10वीं या 12वीं की जो सर्टिफिकेट है वो अपलोड करनी है, जिसमें कि आपका मार्क्स, जिसमें कि आपका डेट ऑफ बर्थ हो। तो आपको यहाँ पर चूज फाइल के ऊपर क्लिक करके आपका बर्थ सर्टिफिकेट या फिर 10th की सर्टिफिकेट अपलोड कर देनी है। इसके बाद है SC ST OBC का सर्टिफिकेट। अगर आप SC ST OBC है तो आप यहाँ पर आपका कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड कर देंगे। अगर आप नहीं है तो आपके सामने ये ऑप्शन एप्लीकेबल यानी कि क्लिक करने लायक नहीं रहेगा। तो ये सब जानकारी आपने यहाँ पर जो भरी है इन सभी को वेरीफाई कीजिए एंड सबमिट डिटेल्स के ऊपर क्लिक कीजिए। सबमिट डिटेल्स के ऊपर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपकी सभी जानकारी आ जाएगी। अब आपको यहाँ पर प्रिंट प्रोफाइल रिसिप्ट इसके ऊपर क्लिक करके इसको जो प्रिंट है वो ले लेना है। अगर आपके पास अभी प्रिंटर मौजूद नहीं है तो आप इसको PDF के रूप में सेव कर लीजिए और बाद में आप लोग प्रिंट करा लीजिएगा। Now guys, आपका जैसे ही रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाए तो आप क्या करेंगे, आप अप्लाई ऑनलाइन लॉगिन लिंक फिर से ओपन करेंगे और आप यहाँ पर आ जाएंगे। एंड फिर आप यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट पर है जो आपका ये वैकेंसी, इसमें ग्रीन आइकन के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर टिक करेंगे और आगे बढ़ाए इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अभी जो आपको सामान्य पंजीकरण क्रमांक मिला है रजिस्ट्रेशन करने के बाद में वो यहाँ पर डालेंगे। जो डेट ऑफ बर्थ अभी आपने भरी वो डेट ऑफ बर्थ आप सेलेक्ट कर लेंगे। फिर ये कैप्चा कोड डालेंगे एंड then सत्यापित कर आगे बढ़ाए इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अभी जो आपने जानकारी रजिस्ट्रेशन के वक्त भरी थी वो सभी आपके सामने है। आप इन सभी को चेक करने के बाद में यहाँ पर आगे बढ़ाए इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पर कुछ अतिरिक्त ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, जिसमें कि यहाँ पर आपका 33 पॉइंट है और फिर आपका 34 पॉइंट है। तो अगर आपकी इनमें से कोई कैटेगरी है तो आप टिक कर दे, नहीं तो आप यहाँ पर बिना वर्ग इसके ऊपर टिक करेंगे। फिर आपसे मध्य प्रदेश के स्थायी निवासियों के लिए आयु सीमा में छूट संबंधी अन्य जानकारी, तो कुछ सवाल है, जो सवाल आपके ऊपर लागू है उसमें आपको हाँ करना है और जो लागू नहीं है उसमें आपको नहीं करना है। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए एक सवाल है कि क्या आप शासकीय निगम मंडल स्वशासी संस्था के कर्मचारी अथवा नगर सैनिक है तो हाँ, नहीं तो आप नहीं करेंगे। फिर क्या आप मध्य प्रदेश शासन के अधीन छंटनीशुदा कर्मचारी, अगर हाँ तो हाँ, नहीं तो आप नहीं करेंगे। तो जैसे कि मैंने कहा जिसमें आप एप्लीकेबल है उसमें हाँ कर दीजिए और जिसमें नहीं है उसमें आप नहीं कर दीजिए। क्या आप एक विक्रम पुरस्कार से सम्मानित खिलाड़ी, अगर हाँ तो हाँ, नहीं तो आप नहीं करेंगे। फिर नीचे आएंगे, यहाँ पर 42 पॉइंट आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपकी वो सभी वैकेंसी है, तकनीकी प्रश्न पत्र का बेसिकली विवरण है। तो आपको किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना है वो आप देख सकते हैं। पेपर कोड भी आपको यहाँ पर दिया है, जैसे कि अधिकारी, प्रशिक्षण अधिकारी, टर्नर। तो आपको जिस ट्रेड में अप्लाई करना है वही ट्रेड आपको टिक कर देना है। उसके बाद आप देखेंगे क्लिक है टू सिलेक्ट प्रेफरेंस, तो आप यहाँ पर उसके ऊपर क्लिक कीजिए। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर गाइज आपके सामने वैकेंसी आ चुकी है। तो मैं फिटर के लिए एलिजिबल हूँ, तो मैं यहाँ पर इसमें हाँ कर देता हूँ और फिर ये कोड भी टिक कर देता हूँ। फिर आप थोड़ा सा नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद में यहाँ पर आपको मध्य प्रदेश राज्य के अंदर जो रोजगार कार्यालय है उसमें आपका जीवित पंजीयन होना चाहिए, यानी कि एक्टिव पंजीयन। तो जो आपका पंजीकरण क्रमांक है वो आप डाल देंगे। फिर किस डेट में आपने ये जो रजिस्ट्रेशन है वो कराया है वो आप सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में आप यहाँ पर नीचे देखेंगे कि रोजगार पंजीयन जिले का नाम, किस जिले के अंदर आपने रजिस्ट्रेशन कराया है वो जिला भी आपको सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद 44 पॉइंट है कि जिस पोस्ट पर आप अप्लाई कर रहे हैं क्या उस पर जो क्वालिफिकेशन चाहिए क्या वो आपके पास है, तो आप हाँ कर दीजिए। फिर 48 पॉइंट है आपके एग्जाम सेंटर की प्रेफरेंस का, तो पहली चॉइस आप किस सिटी को देना चाहते हैं वो सिटी सेलेक्ट कर लीजिए। फिर सेकंड चॉइस, उसके बाद में थर्ड चॉइस और फिर आपकी जो फोर्थ चॉइस है वो भी आपको सेलेक्ट कर लेनी है। एंड then यहाँ पर टिक करेंगे और आगे बढ़ाए इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने आपके फॉर्म का प्रीव्यू है, आप सभी जानकारी चेक करेंगे और प्रिंट के ऊपर क्लिक करके इस जानकारी को प्रिंट करना भी अनिवार्य है। अगर प्रिंटर नहीं है तो PDF के रूप में सेव कर लीजिएगा और बाद में प्रिंट करा लीजिएगा। अब इसके बाद गाइज आप नीचे जैसे प्रिंट का जो ऑप्शन है वो एक बार क्लिक कर देंगे तो प्रोसीड टू पेमेंट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इसके ऊपर क्लिक कीजिए और इसके बाद गाइज आपको यहाँ पर पेमेंट के पेज पर ट्रांसफर किया जाएगा। तो आप देख लीजिए पेमेंट का पेज आ चुका है। आप इनमें से किसी भी माध्यम का इस्तेमाल करके फीस को जमा कर सकते हैं। जैसे ही आप फीस जमा कर देंगे तो आप अपने फॉर्म का फाइनल प्रिंट आउट ले पाएंगे और इस तरह से आप लोग MPESB ITI training officer online form 2024 को भर पाएंगे। I hope ये प्रोसेस आपको पसंद आया होगा। सो thanks for watching. जय हिंद।